अभी दिल्ली में बाढ़ आई हुई है, मैं इसी एग्जाम्पल से आपको समझा देता हूं कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। दिल्ली में बाढ़ आ रखी है, यमुना, कुछ लोग लिख रहे हैं Yamuna is reclaiming Delhi, reclaiming her land, कि यमुना की जो भूमि थी वो उसको वापस प्राप्त कर रही है। कुछ लोग लिख रहे हैं कि इससे मानवों को बड़ा दिक्कत हो रहा है, मानव सुरक्षा का प्रश्न बन रहा है। कुछ लोग लिख रहे हैं लिख रहे हैं कि इससे इकोनॉमी को नुकसान पहुंचा है, वगैरह वगैरह। यानी एक बाढ़ पर अलग अलग विचार हैं। अब मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि कैसे इसको ठीक किया जाए, तो एक कमेंट आ रहा है बार बार कि देखिए हमने यमुना के फ्लड बैंक पे फ्लाईओवर्स बना दिए, हमने वहां पर एंक्रोचमेंट कर दिया, हमने अपने घूमने फिरने की जगहें बना दी, हमने बड़े बड़े स्मारक बना दिए। Since we have created all of these monuments and structures there, that is why the Yamuna is not able to expand the way she was expanding in past, and that is why the flood is going on, and, and Yamuna is definitely going to bring more havoc in the coming years, है ना। इस तरह की बातचीत हो रही है। अब यहाँ पे देखिए आपका सब्जेक्ट कैसे काम करता है। हमने आखिर वहां पर बड़े बड़े रोड्स और इतने बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स बनाए क्यों? क्योंकि हमारा ये मानना था कि इससे जाम, इससे ट्रैफिक में आसानी से मूवमेंट हो जाएगा और इससे शहर में यातायात अच्छा हो जाएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो आराम से एक जगह से दूसरी जगह पहुंच पाएंगे। शायद आप लोग अगला पॉइंट गेस कर चुके होंगे, इसका मतलब क्या हुआ? हमने यमुना के फ्लड बैंक पर रोड बनाते हुए डेवलपमेंट के बारे में जब सोचा तो हमारा डेवलपमेंट का विचार यूटिलिटेरियन था। हम उपयोगितावाद से इस विचार को देख रहे थे, ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा कैसे पहुंचे। अब यहां पर रॉल्स अलग बात करेंगे, यहां पे कांट अलग बात करेंगे, यहां पे वो तमाम लोग जो उपयोगितावादी सिद्धांत से अपना सरोकार नहीं रखते होंगे, those who don't feel comfortable with utilitarian doctrine, वो अलग बात करेंगे। और कुछ उपयोगितावादी पीटर सिंगर जैसे लोग इसमें अलग बात करेंगे, क्लाइमेट का पूरा विचार लेकर, क्लाइमेट जस्टिस का विचार बनाकर। यानी आप सब्जेक्ट को जब पढ़ रहे हैं ना, तो सब्जेक्ट आपके ऊपर बोझ ना हो, आपको बड़ा मजा आए, आपके अंदर रुचि होनी चाहिए कि हाँ ये मेरा सब्जेक्ट है, मैं इससे तैयारी कर रहा हूं अपने वैकल्पिक विषय की और मैं इस सब्जेक्ट को जीता हूं।